आपके विशनलाय रख़न महीं एया है सब्सक्याम प्र करता है पर चशांक्रिम को डिजाइन करसे वेदिव देने करने है přेस्केन कुछ सबुर्पयूर। करते हैं इसे pensa कहा है और जो था वह डिवाइनिंग अलगोरिटम क्या होता है और फिर जो था हो हमने अपको QUE CUT करने के लिए तो आज है वो हम लोग कुछ और इसेंपल जो है करते हैं कुछ और को अल्गोरिदम जो इसको बीच दे पहला है हमारे पास राइटन अल्गोरिदम देट इन्फुट वो नंबर को कैल्कुलेट सम और डिस्प्लेट दा सर्ट उन्दा स्क्रीड चैया जैता है कि ऐसा अल्गोरिदम करने लिए है था जो करवायए खिए नबरे मं को पर चेओ आपको चर demanded चर्रहे करें इसके ञंदर आपने जो तो यहां वो सिर्फ करने है गांड अजो को उरी आपने हें अब दू क्या जाय multic ejemplo तो वेरियबी जहें वह स्पेटर रहर और फिर क्या और खुन है तो сп कल्किलेर करें and और फिर सब्स चलिए कर ना быть करैं तो ऑड करना णो हे ऊंतक और को वह सब्सक्राइं लिए पर और जिसके लिए को एक तीसरे बिएबल की जो क्या क्या होगा आप उनका संप को स्टोर कर से तो दो विरियेबल्स आपने टेकले कर लें जिसके अंदर आपने तो नंबर सेव करने और तीसरा विरियेबल्स आपने टेकले कर लेना है जिसके अंदर आपने होगा संप जो है वो स्टोर करना है और फिर उस संप को आपने स्क्रीन और फिर क्या किया दूसरा variable declare कर दिया, input c के अंदर वह हमने कोई value जो है वो कोई भी constant value जो है वो save कर दिया 4 पे हमने 4 step कर क्या करना है आप इन तोनों को यपन करते हैं total या sum अगलब के एक पीसरा variable आपने डिपले रखिया जिसका नाम आप total रख सकते हैं यहां वो आप sum रख सकते हैं जो है वो आप sum रख सकते हैं दोनों में जो आपका name रख सकते हैं या इनके अलाबा कोई और name रखना जाए तो और भी रख सकते हैं तो sum is equal to y plus 3 यानका जो value y के अंदर आपने पुठ की और जो value आपके अंदर रख सकते हैं उसके पास इसने क्या का आपको कि जो है वो उसका जो sum होगा उसको display करवाना है सकते हैं तो आप फिर क्या करेंगे display और print total यहां जो हो आप display लिख लें यहां जो है वो आप printer लिख लें और जो variable आपने उपर लेगा अगर total कर वेरियेबल total is equal to y plus plus c लिख था तो आप यहां पे print total लिख सकते हैं और अगर आपने यहां पे sum लिखा है तो फिर आप वाव Sum Poro मेंसे एक उपर यूज करना है तो अपर यूज करेंगे वो यहां पे उज़ करना है तो यह जो था वो आपका कि तरा आप वह एक algorithm अब जो है वह हम लोग एक और algorithm देख़ा है To calculate the area of circle when the radius is due क्या कहता है कि एक ऐसा algorithm इक फो कि अंदर क्या करना है हमने circle का area है उसको calculate करना है radius ग्राइस हमने user से put करवाना है user ग्राइस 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 ग्राइस। तो इसके लिए हमने क्या करना पड़ेगा हमने • वो variable एक टेलेयर करना पड़ेगा करना पड़ेगा जिसने का नाम किया होगा हमाने पास तोय भी आप नाम रख लें उसकेंदर आपने ट्या इसकें रहे रख सकते हैं यहां पे हन्ट उसने दे दिया एरिया एस तो 3.14 multiply r multiply r मतलब को math के इंदर आपने जो circle के area का formula पढ़ा है pi 3.14 मतलब pi और पढ़ा है आपने r square तो area is equal to pi r square तो यह आपने पार्ट का लगा देना है और जो भी radius की value loop होगी वह आपस में multiply हो जाएगी और उसके बागो 3.14 से multiply हो जाएगी और उसको आपने 3.14 पर जो करवा स्टार्ट किया हमने उसके बाद input radius in r के अंदर आपने radius को पुट कर देना है उसके बाद आपने circle जो है वह आपने लगा देना है area is equal to 3.14 multiply r multiply r तो क्या हो जाएगा जो प्यार जाएगा बाल्वाद आर के अंदर value to be we go जो होगी वह आपस को multiply होगी और उसके बाद जाएगे और multiply बॉने तर बाद वह क्या होगी area के अंदर जो है वो फ्टोर हो जाएगी तो इसके बाद का ना हमने उस user force हो कर आप सो फ्रेंट area और जो write an Algorithm to Calculate distance अमने केलकेलेट करना है Cover-5 द्चार्ड जो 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 एक कार जो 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 एक कार वस्ट बुट- स्विए करना है An average speed of b उसकी speed जो भी है विलास्की जो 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 ही speed जो भी है ता प्रोग्राम शुड्ड Average speed b एक पूद प्रोग्राम के अंदर आपने गया करना है जो आपने उसकी Average Speed लिए वो V वरियेबल के अंदर पूट करनी है और जो टाइम लेना है उसको एक अंदर बूट करना है और इसने एकटे दिया . , , , , ended . यह वाला algorithm भी solve algorithm का हमने start किया इसके पाद input average field in P टिक बाद P के अंदर आपने उसकी average field पुट करते हैं input time in T T के अंदर आपने उसका time पुट करते हैं और उसके पाद आपने track के यह पाद देना है S is equal to P-sparic T या वी multiply T Ke वाद आपने वाद आफ में़ा में था लौट तो user स mt itu vd जो आप वैरी कूच होंगी वाफ पसके multiply होंगी और multiply होने पर बाद किया होंगी वह s के अंदर save होजे और उसके पाद आपने तो स्पी लोगए सो करवाना तो आप स regular इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट अल्गरिजम है राइड दा अल्गरिजम तो फाइंड आपने अपस में जो है वो जमा करना है और उनका आपने साम पाइंड करके आपने स्क्रीज़ लोग पर शो करवाना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आप अल्गरिजम को स्टार्ट करें और उसके अंदर वेरियबल आप लेंगे आपको जमा करना है और दूसके लिए एक वारियबल का नाम पारियोंगे लेंगे अपने फ़ीजम करना है और दूसरा क्या करना है लिए पहले 4 नंबर से लेंगे तो उसके लिए वो आप नबर रह सकते हैं और रख सकते हैं, कुछ भी आप रख सकते हैं तो अल्कॉलिजम को हमने स्टार्ट किया उसके पाद sum is equal to 0, मतलब के sum के अंदर जो है वह अभी कुछ भी save नहीं है n is equal to 0 के, n के अंदर भी जो है वह मतलब आपके पास कुछ नहीं सेख है, यहां के अजब के अंदर जो है, जो है वह 0 से इसके बाद हमने step जो है वह repeat करने है 5 and 6 और उसके पाद हमने जो है वह इसके अंदर condition लगाती है n less than equal to 50 के जो step हम लोग next 5 step और step number 6 नहीं है वह हम लें कब तक repeat करने है while n less than equal to 50 के n की value जब तक जो है वह 50 से कम और 50 के बरापर आजे तक तक जो है वह जब तक जानके यह 50 जब तक n की value 50 हो जागी तक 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 जो होगा वह तो है यह step 5 और 6 पी को ते रहने चैसे ही n की value 51 होगी तो इसके वाल स्टेप मतलुक्त के आप वाइल को जो है वह end हो जागा step यह feed नहीं तो उसके बाद हमने लिखती है sum is equal to sum plus n step number 5 लिखती है sum is equal to sum plus n से तो आप जुँ हमने क्या करना है कि इसको देखते है कि जिलाक देखती है कि इस तरह से जो हो जलेगा तो उमर पास है sum is equal to sum plus प्लास है तो sum की value उमर पास क्या है ? 0 10 की value मेराट पास क्या है ? सी जुन मनर पास क्या होताएम यह 0 plus सी बास is equal to तो मार पास जो सामगे उसकंदर आजाए डी जो है वो 0 से उसके बाद n is equal to n plus 1 तो n की value मार पास क्या है पहले जो है वो n की value मार पास 0 0 plus 1 is equal to मार पास क्या हो गया 1 तो आप जो है वो आपके n के अंदर क्या चीज़ से होगी 1 जो है वो save इसके बाद यह condition चैप हो कि जब condition चैप होगी तो n के अंदर आपके save है 1 तो 1 आपके पास क्या होता है 1 less than 50 तो यह condition जो है वो अभी 2 है यह condition 2 है तो फिर क्या होगा step 5 और 6 जो है वो repeat होगा तो जब जो है यह वाला step repeat होगा तो आपके पास क्या आ जाएगा 5 step को पहले repeat करते हैं तो 5 step है मुआ पास sum plus sum के अंदर आपके पास क्या save है 0 और n के अंदर क्या save है 1 तो 0 plus 1 is equal to 1 क्या होगया आप जो है वो आपके पास sum के अंदर जो है वो 0 रिंपूल होगया खतम होगया और उसके पास यह वो 1 save होगया उसके पास यह वाला step चलेगा यह वाला step चलेगा यह वाला step यह पर repeat होगा तो n is equal to n plus 1 तो n के अंदर आपके अंदर आपके पास क्या store है 1 है n के अंदर 1 store है और plus 1 हमने जो है वो यह है जो हमने strategy नहीं है जो फार्ट की था उसका आपके पास आप n के अंदर इकना save होगया 2 जो है वो save होगया तो उसके बात क्या होगा यह condition check यह जब condition check होगी तो 2 n जो है वो 2 है less than 3 2 तो यह condition जो है वो अभी भी true है तो यह condition true है वो 5 और 6 वाले जो step है वो repeat तो पहले हो हम लोग 5 को repeat करते है और 5 जो हमारे पास है sum plus n तो sum हमारे पास क्या है sum के अंदर save है 1 plus n के अंदर हमारे पास save है 2 plus 2 कर दिती है is equal to हो गया हमारे पास 3 तो क्या हो गया हमारे पास sum के अंदर जो है वो 3 से हो गया उसके बाद यह वाला step repeat होगा यह वाला step repeat होगा यहां पिलिखा है n is equal to n plus 1 तो n के अंदर हमारे पास 2 से है plus pf1 is equal to आगया हमारे पास 3 तो अब आपका end candle क्या से हो गया ? 3 3 जो है वह end candle save वापस जो है इदर आया condition चेक की 3 less than 50 condition अभी भी true है 3 जो है वह चाहसे less होता है थोटा होता है तो क्या होगा 5 और 6 step repeat और पहले 5 और repeat करते हैं तो 5 के अंदर क्या लिखा हुआ है हमार पास ? sum plus n तो sum के अंदर क्या save है ? 3 और हमार पास जो n है इसके अंदर क्या save है ? इसके अंदर क्या save है ? इसके अंदर क्यों है वह 3 save है तो 3 plus 3 एकने हो गया हमारे पास 6 सामकेंदर क्या सेव हो गया हमारे पास 6 सेव उसमें 1 प्रमूब कर दिया 3 प्रमूब कर दिया आपके वो उसमें 6 जो है वो सामकेंदर जो है वो सेव उसके पाल जो है वो अगला स्काप रिपीट होगा अगल असका प्रेपीट हुआ तो N plus 1 है N के अंदर जो होगा माने पास 3 सेव है तो यहां पर क्या आगया 3 आगया Plus 1 का प्रेटी इस इपल टो होगा माने पास 4 तो इसके अंदर क्या सेव होगा N के अंदर 4 सेव होगा तो 4 Conditions एक्टीव सेने 4 less than 10 तो condition जो है वो अभी भी 2 है, तो 5 और 6 step देपार repeat होंगे, यह वाला step जो है वो repeat होगा जाब, तो यहाँ पर क्या आगया, sum plus n, तो sum के अंदर हमार पास 6 save है, और n के अंदर 4 save, तो 6 plus 4, हमार पास क्या हो गया, 10 equal to 10 10 तो आप जो हो मार पास, sum के अंदर क्या save हो गया, 10 इसी तरह आप जो हो आप, तो पारा 6 step को repeat करेगा, फिर condition जाप रहेगा, और इस तरह जो हो सारे के सारे step जो हो, repeat करता रहेगा, और condition को check करता रहेगा, तब तक यह चलती रहेगी, जब तक जो हो, n की वैल्यू 50 होगी, जब जैसे ही, n की वैल्यू जो हो, हमारा पास, 51 होगी, जब जो हो, n की वैल्यू 50 होगी, हमारा पास, 50 50 less than 50 यवाली कंडिशन जो हो हमारा पास, तो आउपको होगी, इघी होगी होगी लेकिन हमने तो हो कंडिशन रिता है, एक less than लिखा 하나, 8 is equal to, लेकिन 50 is equal to 50 यवाली कंडिशन, पोगी क्या करेगा एक बार, और तो हमारा इसको चलता, लिए इसके पाद जैसे ही n की value जो है 51 हो तो यह वाली condition भी जो है वह पहले ही रिच्छ थी वह wrong थी और फिर equal to वाली भी रिच्छ थी और प्रोग्राम ने यह चलना बंद हो जाए तो आप हम लोग देखते हैं कि हमने प्रोग्राम, यह जो यहूआ लिखता है, कि इतना स्थैन्ड रिख आता है रया नहीं आता, तो यह नहीं आता है। इसका मतलब क्या है जो भी हमने strategy बनाई है जो भी हमने कारमुला इतर नहीं पनाया है यह वो हमारा true है इस तरह इस इस काम को आपको हम लोग tax checking कहते हैं कि हम लोग paper पेपर पेज के ऊपर यह computer के अंदर जो strategy true algorithm लिखा होता उसको हम लोग input देते हैं और उसकी output आपह साइस्ट करोंगे और अंघर रोड़ा सा मुश्कारों है— हाप्सीत की अंदर व्हत्तरगी तो आप को एक टो बार पुछक्रोंगे तो आपको यह losd जो है वो समझ आ जाएगी page पर अपने जिश्टर पर जो है वो एक दो बार पूज करोगे तो आपको जो है वो समझ आ जाएगी अगर ना समझ आए तो आप नीचे जो है वो comment section के अंतर जो है वो comment करके कोई भी question जो है वो पूछ सकते हो आपको जो है वो उसका answer किया जाएगा इसके बाद हम लोग जो है वो एक आखरी जो है वो algorithm इतने है अगर आपने जो है वो फाइब करना तो आप क्या करेंगे वान से लेके वान मुल्टिप्लाइब टू और इस तरह तरह तक जो है वो सारे नंबर्स को आपस में मुल्टिप्लाइब करतेंगे तो जो answer आएगा वो फिक्टोरियोल होता है जिस तरह आगर जो है आप तीन का हम जो है वो फिक्टोरियल होगा जो है वो हमारे है 6 होगा तो इस तरह कोई भी नंबर होगा तो इसका जो हो करना है, तो faktorial find करने के लिए आप को कितने वह variable चाहिए होगे, एक तो में और यह variable चाहिए होगा, जिसके नदर sum होके सब्सक्राइब आप रख सकते हैं उसके बाद आपको नमबर पूछकी है मतलब प्लस बान करते हैं वो नमबर तू हो जाए वो एक उसको एक नमबर को इंक्रीज करने के लिए आपको चाहिए होगा तो आपको आपको चाहिए होगा तो आपको लोग लिखना स्टार्ट करते हैं पहले आगे हमने पास स्टार्ट स्टार्ट करने अधर प्लस एक तो प्लस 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 के लिए उसको मदर किस्क्रीज करने तो आपको पर प्लस करने अधर वह वह ही रहती है जो पी नमakukan होगा वह वह ही नमबर उह शल्क नमपर जगा वह हम रख आप इसके पाद कि ईंदर नहरा शूर कर लिए यह तो नहरा है और न हम रसे पाद काक्स नम कला था यह बहुत है फिर this बोब हो जए ईसके बाएं हो इसके बांट की के पारा है को सिंके बूद को वो आपके number put करना है जिसका आप जो है वो pictorial लेंगे तो आप जो है वो हम लोग अगर इस step में condition लगा तो we are step 6 while and less than equal to number क्या करता है ते step 6 जो हमने आगे लिखना है उसको repeat करो तब तक repeat करो जब तक यह वाला value जो है वो इसकी value जो है वो इस number से चोटी हो और इसके बरापर आजा तब तक जो है वो इसको क्या करते रहोगे step 6 को जो है वो repeat कर तो user में अगर 4 put कर दिया तो n को हम लोग जो है वो एक एक increment करते रहेंगे तो n के value आफर का जो है वो इस number के बरापर आजाए तो इस time तक चेता रहेंगा जैसे ही n के value इस number से increase करेगी तो क्या होगा हमारा algorithm चलना जो है वो बंद हो जाएगा यहाँ आप कहतों कि step 6 जो है वो repeat कर बंद हो जाएगा तो हमार पास step 6 क्या है tutorial मतलब के f is equal to f multiply n के f और n को आपस में multiply करो अब अगर हम लोग जो है वो क्या करते है यहाँ पे भी 0 रखते है यहाँ पे 0 रखते है तो 0 ने multiply हो जाना था आपस में तो 0 answer आना था तो f के अंदर क्या हो जाता जिरो से हो जाता अब n की value जो थी वो increase होनी थी यहाँ पे आमने लिखते है n की value जो हो एक increase हो जाए तो n की value जो हो हमार पस 2 हो जानी थी n की value 2 होनी थी f के अंदर क्या save था 0 save था तो 0 multiply 2 खिर 0 तो क्या होना था जहां तब मर्जी आप repeat करते रहते है विक्टोरियल के अंदर जो था यह f जो अपने variable है उसके अंदर जो था वो अजावा होना ही था उसके अंदर जो था 0 ही save रहना तो इसलिए हमने इनको पहले ज आप देते हैं किस तरह से यह आप करता है इसकी text checking और प्र जो तो start के अंदर हमार पास क्या होगा f multiply है तो और नो की value हमार पास 1 वान है आपस में multiply होंगे तो 1 नी आ जागा वो 1 जो है आपने पहले ही जो है वो store करते है user ने जो है वो कोई भी आपने user से number जो है वो input करवा 1 ए 1 less than 4 क्या होगा 1 जो है वो 4 से less than है condition true है तो क्या होगा यह वह वाला step 6 जो है वो repeat होगा step 6 repeat होगा तो यहाँ पे लिखा है f multiply n ए एक अंदर 1 Save है n के अंदर 1 Save है इस दोनों आपस में multiply होगे तो f के अंदर क्या save होजाएगा 1 जो है वो save होगे उसके बाद यह वाला step जो वह चलेगा यह वाला step चला तो यहां पर उसमें उत्रिया n plus 1 n plus उसने 1 कर दिया तो इससे क्या होगा कि हमारा जो n की value थी उसके अंदर जो है वह एक अजाफा हो जागा तो n की value हमारे पास 1 है तो यहां पर आगया 1 plus 1 is equal to 2 तो अब जो हमारे पास n के अंदर क्या save हो गया 2 जो है वो save हो गया तो यहां पर आएगा condition जो है वो check तरहे है 2 less than 4 condition 2 है condition 2 है तो step 6 repeat होगा step 6 repeat होगा तो क्या होगा f multiply है f के अंदर जो है 1 save है 1 multiply 2 is equal to क्या आजाएगा आपके पास 2 है तो अब जो है वो उसने f के अंदर क्या save परती है 1 को remove करके 2 को save करके 2 को save की रहा तो उसके बाद यह वाला step repeat होगा यह वाला step repeat होगा यहां पर आगया n plus 1 तो n के अंदर आरेटी माल पास 2 save है तो plus 1 किया is equal to माल पास आगया 3 तो n के अंदर क्या save होगया 3 जो है वो save होगा जब 3 save हुआ तो यहां पर condition क्या था 3 less than 4 जो यूबर रपूप किया था 3 जो है वो less than अगर less than है तो फिर क्या होगा condition 2 है condition 2 है क्या होगा step 6 से repeat होगा step 6 यह वाला जब repeat हुआ जिसके अंदर लिखा हुआ f multiply n तो f के अंदर क्या save है आप 2 और n के अंदर क्या save है 2 और 3 आपसमें multiply 2 multiply 3 3 is equal to 6 तो अब जो है वो f के अंदर क्या save हो गया उसमें 2 और remove कर लिया और 6 वो save कर लिया अब यह वाला 7 step जबर तो n प्लास 1 n के अंदर क्या save है हमारे पास 3 save है 3 plus 1 क्या होगा हमारे पास 4 तो इसके अंदर जो है वो 4 save हो गया 4 save हो गया तो इसके पाल क्या हो ना condition check 4 less than number 4 तो तो यह वाली condition हमारे पास गया हो गई 2 और 5 फो sun जेखें हमें 2 चीज़ां है यहां पाल की थी AND जो है वो less than यह proper जब N जा है number के आज है तक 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 रहए वो चलता रही तो यह वाली condition हो थो हमारे पास 4 एकोल तू 4 तो यह वाली condition हमारे पास 4 थो इगर ये वाली condition जो है वो 2 है तो फिर क्या होगा step 6 जो है वो repeat होगा जब step 6 जो है वो repeat होगा तो क्या हो गया जो है f ने n से multiply होगा है तो f के अंदर 6 से save है और n के अंदर 4 से save है तो 6 multiply 4 कितने आ गया हमारे पास 44 तो अब क्या होजागा f के अंदर pictorial के अंदर क्या से होजाएगा 24 जो है वो save है उसके बाद ये वाला step चला n प्लास 1 n के अंदर 4 save है प्लास 1 किया तो आ गया 1 पास 5 तो condition क्या होगी है माली जो है वो wrong होजागी यांकर 5 less than 4 तो condition pass 5 equal to 4 condition हमारी क्या होगा है तो आमनों condition है हमारी पास तो मारा जो algorithm है क्या यह जो repeat हो रहा है step यह वाला step चो है वो repeat होना पान्थ हो जाएंगे और जो एप के अंदर save होगा उसको हम लोग वने जो है वो display अर्गा दे है उसको जाएं हम लोग print application यह display application तो आपने को save होगा हो यह हो प्रिंट हो जागा तो हमारे F के अंदर क्या save हो? 24 जो है वो save है पांदर है तो अब हम लोग देखते हैं तो चारका जो आप calculator से हैं आप ऐसे करें तो फिर भी answer आपके पास इस तो है वो same 24 जो है वो इसका मतलब क्या होगा यो strategy हमने इधर बनाई है वो क्या है वो हमारी जो है वो रहत खीक है तो यह भी जो है थोड़ा सा complicated है थोड़ा सा झाल झाल